नमस्कार दोस्तों, एस एस एजुकेशन में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं MSCI index क्या है और यहाँ पे जो नया एडिशन हुआ है उन कंपनीज के बारे में भी डिस्कशन करेंगे और उन कंपनी के स्टॉक्स के ऊपर क्या इफेक्ट आएगा। तो पूरा वीडियो को देखिए, एंड तक देखिए और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर डीमैट अकाउंट ओपन करना है तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ जाके आप डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। दोस्तों, आप जानते ही होंगे दोस्तों, जानी मानी company Morgan Stanley Capital International, इन्होंने कई सारे ग्लोबल इंडाइसेस बनाए हैं जिसको स्टॉक मार्केट का परफॉर्मेंस मेजर करते हैं और उसमें से एक इंडेक्स जो बनाया है जिसमें large cap and mid cap company का परफॉर्मेंस मेजर किया जाता है और उसको बोलते हैं MSCI India index. और इसमें 110 कंपनीज है, लगभग वो 85% ऑफ इंडियन इक्विटी का यूनिवर्स को कवर करते हैं। दोस्तों, ये MSCI India index launch हुआ था 30 अप्रैल 1993 को और इसके ऊपर पूरा डिटेल में हम चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले MSCI India index का परफॉर्मेंस ग्राफ आप देख सकते हैं। तो ये अक्टूबर 2006 से लेके अक्टूबर 2021 तक का परफॉर्मेंस यहाँ पे दिया हुआ है। MSCI emerging markets, MSCI India ऊपर में ब्लू लाइन में है, उसके नीचे MSCI India emerging market है और MSCI ब्रिक है। तो ब्लू परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं, लगभग इन्हीं इंडाइसेस के साथ कई बार आ, साथ में परफॉर्म किया है, कई अंडर परफॉर्म किया है, कई आउट परफॉर्म किया है और प्रेजेंटली आउट परफॉर्म कर रहा है। तो ये इसमें आप टोटल जो परफॉर्मेंस देखेंगे, ग्रॉस परफॉर्मेंस, तो वन मंथ का जो परफॉर्मेंस है MSCI index का पॉइंट वन वन परसेंट है, थ्री मंथ्स का eleven point four nine four nine percent है, वन ईयर का देखेंगे तो fifty two point two nine percent है, year till date twenty nine percent है, एनुअलाइज थ्री इयर्स का देखेंगे तो twenty point five five, five years का देखेंगे तो फिफ्टीन पॉइंट नाइन टू और टेन इयर्स का देखेंगे तो thirteen point zero three. Since thirty eight December nineteen ninety four से देखेंगे तो एनुअलाइज रिटर्न twelve point zero three percent की रिटर्न्स आ रही है दोस्तों।
तो ये वेटेज इंडेक्स इंडेक्स है और यहाँ पे तीन बेसिक फैक्टर्स को देखा जाता है, मेजर फैक्टर्स जो बोल सकते हैं, जो मेन फैक्टर्स है उसमें रिटर्न्स को देखा जाता है, कंपनी का टर्नओवर देखा जाता है और कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन देखा जाता है। तो ये तीन फैक्टर को कंसिडर करते हुए यहाँ पे इंडेक्स बनाया जाता है और ये वेटेज इंडेक्स है। यहाँ पे उससे पहले हम फंडामेंटल्स की बात करते हैं तो एज ऑन 29 अक्टूबर 2021 में डिविडेंड यील्ड 1.01% की है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो 30.27 का है, फॉरवर्ड पीई 22.74 की है और book price to book value 3.89 की है। इसमें सेक्टोरियल वेटेज देखेंगे तो जैसा फाइनेंशियल सेक्टर को सबसे ज़्यादा वेटेज मिला है वैसे ही यहाँ पे भी आप देखेंगे तो 26.44% जो है फाइनेंशियल सेक्टर को वेटेज मिला है। उसके बाद आप देखेंगे तो 17.18% इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को मिला है। उसके बाद एनर्जी 12.41% और मटेरियल्स 9.747% consumer consumer staples 8.94%, consumer discretionary 8.23%, health care 5.07%, industrials 4.29%, utilities 4.1%, communication services 3.29% and real estate को 0.35% का वेटेज यहाँ पे मिला है। आप देखेंगे टॉप 10 जो इसमें MSCI index को होल्ड करते हैं वो टॉप 10 कॉन्स्टिट्यूएंट्स को देखेंगे तो सबसे पहला नाम आता है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का और रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का वेटेज है 10.16, एनर्जी सेक्टर का प्लेयर है। उसके बाद इन्फोसिस का नंबर आता है और इन्फोसिस का वेटेज लगभग 8% का है, 7.98 आईटी की कंपनी है। एचडीएफसी का वेटेज है 6.85 फाइनेंशियल सेक्टर। आईसीआईसीआई बैंक का वेटेज है 5.77% फाइनेंशियल सेक्टर। टीसीएस आईटी कंपनी है 4.41%। बजाज फाइनेंस अगेन फाइनेंशियल से 2.82%। एचयूएल एफएमसीजी सेक्टर की कंपनी है 2.76%। Then Bharti Airtel 2.38%, again consumption sector से जुड़ी हुई कंपनी है। एक्सिस बैंक फाइनेंशियल सेक्टर से जुड़ी हुई company 2.76% and HCL Tech again IT company 1.74%। तो ये 10 टॉप 10 का कंपनीज है जो इसमें 47.24% का वेटेज रखती है। तो इस बात को भी आपको ध्यान में रखना है, इंडेक्स में वेटेज किसको ज़्यादा है।
अब ये पीरियोडिसिटी क्या है, इसका जो इंडेक्स रिव्यू होता है उसके ऊपर चर्चा करेंगे। तो ये क्वार्टरली रिव्यू किया जाता है और रिव्यू किया जाता है फरवरी, मई, अगस्त एंड नवंबर में, और सेमी एनुअली इसको एडजस्ट किया जाता है, रीबैलेंस किया जाता है। तो नवंबर का री-, rebalancing अभी होना है और वो 30 नवंबर 2021 को होगा और वो इफेक्टिव होगा फर्स्ट ऑफ दिसंबर में। तो सेमी एनुअली इसको रीबैलेंस किया जाता है और क्वार्टरली रिव्यू किया जाता है। अभी अपकमिंग चेंजेस का हमने बात किया है, उसमें लगभग 9 स्टॉक है ये जिसको इंक्लूड किया जा रहा है MSCI index में, और 2 स्टॉक ऐसे है जिसको रिमूव किया जा रहा है इस MSCI index, India index से, स्टैंडर्ड इंडेक्स में। तो यहाँ पे नाम आता है Zomato, SRF, Tata Power, Mindtree, Godrej Properties, IRCTC, Mphasis, then Bharat Electronics, Bajaj Holding and उसमें ये जो नौ, नौ स्टॉक हो गए ये इंक्लूड हो रहे हैं, और जो रिमूव किए जा रहे हैं उसमें नाम है इप्का लैबोरेटरीज एंड आरईसी। तो आप देखेंगे तो ये जो नौ कंपनी का नाम आ रहा है Zomato, SRF, Tata Power, Mindtree, Godrej Properties, IRCTC, Mphasis, Bharat Electronics and Bajaj Holding. तो ये नौ स्टॉक में यहाँ पे डेफिनेटली आपको मोमेंटम देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक पॉजिटिव सेंटिमेंट है जब MSCI index में इसको जगह मिल रही है, तो यहाँ पे डेफिनेटली स्टॉक में मूवमेंट आता है और आना लाजमी है दोस्तों, क्योंकि इसको MSCI index में जगह मिली है। लेकिन ऐसा हर बार होगा इसका कोई गारंटी नहीं है, और इसमें कोई एक स्टॉक बहुत ज़बरदस्त परफॉर्म कर सकता है, कोई एक अंडर परफॉर्मर बन सकता है। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है। जो भी कंटेंट हम अपडेट आप, आपको शेयर करते हैं वो एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है दोस्तों, इसका ध्यान रखें। तो आशा करता हूँ ये MSCI index का पूरा डिटेल में हमने आपको एक्सप्लेन किया, वो आपको समझ में आया होगा। कोई क्वेरीज होगी तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं दोस्तों। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।